नमस्कार अंडर 14 गर्स टूर्णमेंट डिस्टिक लेवल के इस समापन समारों में आपके बीच आने का मुझे सोबा के प्राप्त हुआ है और यहां कर जो बच्चों का चुस्त और दुस्त जो मार्च पास्ट देखने का मुकर मिला और बहुत ही बड़िया माज़ पास था इसके लिए जातर स्कूरों ने जिनोंने बैतरीन प्रदेशन किया उन सब को बहुत-बहुत बिलाई अभी हमारे बीच में मंच पर बहुत सारे हमारे प्रदिकारी गन हैं पंचाची राजस्तन स्ताओं से पंग्रिस पार्टी के और अन्य जो हमारे जो स्कूली खीड़ा संग से जुड़े हैं उन सभी का नाम यहां पर कई बार दिया गया है मैं भी उन सभी को अपने संबोधन में शामिल करता हूं और प्यारे बच्चों सबसे पहले मैं आप सब को बहुत-बहुत बराई देता हूं कि आप सब ने अपने अपने स्कूलों से यहां पर आकर बैतरीन परदेशन देने का कोशिश किया और तो कि यह जो डो होतह जक्चन में दिए स्कूली जीवन में जिससीत्रा से आ आपके स्कूल का वर्शिग परिट्रशिग स्मारों होता है डैन्वार function होता है या sports दे होता है उसी तरह से यह भी जो है इंटर school जब district level के tournaments होते हैं आपको एक बैतरीन मोखा अपने पूलर को दिखाने का और साथ में आपको दुसरे स्कूलों के विजार्थियों के साथ उनके साथ इंट्रेक्ट करने का मुका मिलता है और साथ में जिस वेल्यू पर होता है वहां उस इलाके को देखने का भी मुका मिलता है अभी टूर्णमेंट में हमाचल प्रदेश के सरकार ने खासकर खेल पूद को बढ़ावा देने के लिए पिछले डेड़ साल के अंदर काफी नए कारे करमों को शूर किया है जिसमें बच्चों के जो डाइट हैं डाइट मनी बढ़ाने के लिए खिलाडियों के डाइट मनी मनाने के लिए और नेस्टल और इंट्रनेशनल लेवर पर जो वूद्स विदाएं चाहे ये खेल कूल के लिए ग्राउन बनाने की बात है चाहे बड़े स्टेडियम जिर्मान करने की बात है इस दिशा में भी सरकार ने बरपूर को प्रहतन किया है और आने वाले समय में हिमाचल में खेल कूल को स्कूली स्थर से लेकर आगे बनाने के के लिए विशेश कारेक्रम और विशेश बजट का प्रापधार मी किया जा रहा है अभी खिलारियों के लिए सरकारी सेवा वे जो नेस्टल्स में लगातार तीन बार खेलते हैं या जो मेडल प्राप्त करते हैं उनको जो है तीन परसंट तक का आरक्षन जो है खिलाडियों को हमारे सरकारी सेवाँ में रखा गया है तो बच्चे अभी अभी से अगर आप प्रयास करेंगे पड़ाई के साथ साथ खेल कूद को भी अगर आप बैतरी तरीके से आगे ले जाते हैं तो उसमें भी अच्छा प्रदेशन करने पर आपको सिर्कारी सेवाँ में जो है विशेश जो है आरक्षन प्राप्त है अभी अभी यहां पर जो बहुत सारे खेलों का आउजन किया गया एक खेल हमारा यहां चुट गया है अंडर फोर्टीन में बॉक्सिंग को भी जो है अनिवारे गूप से हमें इसको जो है आगे बढ़ाना है क्योंकि बॉक्सिंग में हमारे जिले के जो बच्चे हैं लड़के ल बॉक्सिंग में हमारे लड़के लड़कियों ने इंटरनेशनल लेवक्तर थ्याथी ट्राप्त की है और इस कड़ी को आगे बढ़ाते हुए अगर हम जूनियर सेक्षन में इसको शुरू से करें तो बच्चों को आगे तो है जो है जो है तो मेरा जो है स्कूली कीड़ा सं से यह जिविदेन रेगा कि अगले साल जब तूनमिल्स होंगे तो आपका बॉक्सिंग भी जो है आनिवारे रूप से इस प्रत्विताम का एक अंग बने इसके साथ मैं यहां पर जिला किनौर में भी खेल कूट को पर जो है तो सान देने के लिए बहुत सारे खेल मैदानो का बहुत सारे जो है यहां पर आप जानते हैं हमारी बोली प्रसिस्ट्री ऐसी है कि बहुत बड़े-बड़े खेल मैदान नहीं बना जा सकते फिर भी जहां जहां बूनी उखलवद है वहां पर मीनी स्टेडियम और स्कूली लेवल पर बास्कित बोल के बैटरिंग कोर्ट और दुसरे जो भी इंडोर स्टेडियम जो है बना जाए उसका हम प्यास कर रहे हैं आने वाले समय में कलपा के अंदर जो है हमें एक बैतरीन जो है खेल कूद के लिए एक परिसर बनाने जा रहे हैं जिसमें आदूनिक अथलिक ट्रैक भी उसके अंदर होगा बड़े खेल फुटबॉल, क्रिकेट, हौकी उसके अंदर खेला जा सकेगा और जितने भी आमाज दूसे माइनल गेम्स हैं उसके लिए प्रापदान किया जाएगा तक्वा के अंदर ही स्टेडियम के पास जो है दाइसो लड़के लड़कियों को रहने के लिए जो है तूनमेंट्स के समय या प्रस्क्रिशन के समय उनको बड़िया जो है यूतोस्तल का कारे करीव करीव कंप्लीट हो गया है और वो भी जो है आने वाले समय में सभी टूनमेंट्स में जब भी होंगे बच्चों को आप जो है तो में रहना भी पड़ेगा बैतरीन सुविदाएं आपको वहाँ पर जो है दी जाएगी ताकि आप अपना प्रस्टेशन भी बैतर कर सकें और जो भी अधूनिक सुख है यह कारे भी तकरिवन कंप्रीशन पर है और जो अभी अंडर 14 जो स्टेट लेवल के टूर्नमेंट को कि नौर के लिए इस बार करने का जो एक प्रस्ताब है उस समय हम इस जो है परिसर को यह जो हमारा यूथ होस्टल बना है इसको जो है खिलारी हों को जो आसमर्प्रत क करेंगे ताकि बैतरिन तरीके से अंडर 14 जो से यहां पर अभी यहां पर हमारे बीच में बाबा वैली में भी करसे तो काफुनू का हमने स्टेडियम बनाया है परन्तु इसको भी विस्तार करने के उशक्ता है थोड़ा सा छोटा है इसको और बड़ा किया जाएगा इस बा इसको भी विस्तार करने के विशक्ता है आने वाले समय में बिजली बोर्ट से यह मामना उठाकर इसको जो है और बड़ा किया जाएगा बेसक इसके लिए धन्दाशी हमें उप्रब करना है अभी हमारे यहां पर जिला किनौर में आइस स्केटिंग की भी बहुत बड़िया कोशिक हम इसकों कर सकते हैं कल्पा और संगला में हमने कोशिछ किया था हम बनाने का अब चला पाएं अब फिछले बार मुझे काजा में जाने का मुका मिला काजा में इस स्केटिंग को शुरू कि एक कुछ साल हुआ है स्पिती में परंतु वहां के लड़के लड़कियां अंडर 18 में नैशनल लेवल पर सिल्वर और जो है ब्रॉंज मेडल तक जीते हैं तो यह जो है हमारे यहां पर हो सकता है हम इसको बैतरिन प्रिके से इसको सभी स्कूलों में शुरू कर सकते हैं रोलर स्केट्स भी एक ऐसा खेल है जादतर हमारे बहुत सारे हमारे स्कूलों में बास्कित बोल के बैतरिन कोट बने हैं उसी कोट पर रोलर स्केट्स भी कराया जा सकता है ताकि हमारे बच्चे जिसको जिस खेल में रुची है उसका फैदा उठाकर वो जो है आगे बढ़ सक पिर इडवेंचर सपोर्ट को भी बनाने की झूट है आप जानते हैं कि हमारे किनौर से सेना में अर्शेनिक बल में और यहां तक की सिवल में भी ऐसे बहुत सारे हमारे यहां गूजवान है जिन को एवरेस्ट विजयता बनने का मोका मिला है उन्होंने एवरेस्ट को जीता है बड़े-बड़े जो है कंचिन जुनगा जैसे पाड़ों पर जो है चड़े हैं तो उनसे प्रेवना लेते हुए हम जो है कि नौर के अंदर एडवेंचर स्पोर्ट को भी आगे बनाने के लिए बरसक प्यास कर रहे हैं चांज को मेरा फास कर हमारे हमारे नाम नाकर हर रोज का जो हमारा कारेक्रम होता है स्कूल का बाटे कारेक्रम के साथ इसको आनीवाररे रूप से इसको जो है अपने एक सिलेवस का अंग मान कर इसको तलाएं हर रोज बच्चों को जो है कम से कम एक खेल के लिए उनको जो हत प्रोसाइब करें ताकि एक रेगुलर जो हत प्रेक्टिस करने से जो बच्चों के अंदर गुन है उसको निखाने का बेतरीन बोका मिल सके इसका हमें कोशिश करने की ज़रूरत है आज की तारिख में सुविदाओं की कवी बेशक है पर हमारे जमाने को अगर आप देखे के तो उस जमाने में फटबॉल भी जो है बिना जूते के खेलना होता था नंगे पैर से खेला जाता था होकी इस टिक नहीं मिलती जी थी उस समें तो डंडे लेकर उसको टेड़ा मेड़ा बना कर उससे खेला जाता था फटबॉल जो आज आपको मिल रहा है उस समें लेड़र फटबॉल जुआ बो लेस वाले होते थे और बास कि वोलबी उसी किसम को अच्भा था ठाज़े चाय लड़किया हैं चाय लड़के हैं बैतर supervision जो है इसका जो है जो है लाब उठा सकते हैं तूर कि हमारी यहां पर जो गोलिप जो सितििथी है और जो हमारे यहां पर लंगilen पावर है उसको हम गःतरी तरीके से इस्तेमाल करें तो और थे हैरे और आप अपने उसके लिए बहुत सारे बड़े बड़े ग्राउंड भी नहीं चाहिए तो आप सड़क पर भी दोड़कर जो है आगे बढ़ सकते हैं मैं पिछले कुछ दिन पहले रेकों क्यों के सीनल स्केंडी स्कूल के वार्शिक प्रकर्शिक समारों में गया था तो वहां पर जो एक लड़की थी वो किनौर से नहीं थी बिहार की लड़की थी और वो जो है बारा सेकंड में उसने सौ मीटर का रिकॉर्ड बना है तो मैं समझता हूँ कि बारा सेकंड में और वो लड़क ये भी मैं पूछना चाहता हूँ तो हमें बैतर आगे करने की जरूरत है हमारे डीपीज और पीटीज की जिम्मारी है कि वो जो है हर प्रकार के खेलों को बच्चों को जो है उसकी तरफ प्रोसाइट करें और उनको बैतरिंग जो है जो है तौर तरीके चिका कर आधुनिक जो एक आज के युग में बिना जो है आधुनिक टेकनोलिजी के और जो लेटस्ट आपके पास जो रूल्स हैं उसको फोलो किये बगए हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं उसका ध्यान रखना चाहिए और इसके लिए जो स्कूली कीड़ संग है उनको साल में एक रिफ्रेशर क्रोस जो है हमारे पीटीज और डीपीज का जो है लगाना चाहिए जिसमें हमें जो है हर खेल के लिए जो एक्सपर्टाइज हैं उनको जो है शिमला से बलाना पड़े या किसी भी स्पोर्ट्स एस टेक्नीक में भी पीच्छे ना जाए और जो है खेल में जो नए नियम हर दिन बदले जा रहे हैं उससे भी पीच्छे ना रहे हैं इसके हमें कोशिश करनी चाहिए इसकिसम पर आयोजनों के लिए अगर किसी भी किसम की दन्राशी की अभूशकता है तो आप निसे कोश हमे किनोर में करना चाहेंगे अभी समय कम है फिर भी बाबा वेली के समस्जनता का धन्यवाद करता हूं आपके अंदर खेल बाबना को खेलों को आगे गरने के लिए आप बड़े जोश में आते हमेशा अभी मैं देख रहा हूं कि बहुत सारे महिला मंडलों ने बहुत सारे पंचैतों के हमारे पते निदियों ने बहुत सारे हमारे यूवक मंडलों ने यहां तक की वेवपार मंडल ने और अन्यस अस्ताओं ने बढ़ चड़ कर इस अंडर फोर्टिंग गर्स टूर्नमेंट को सफल बनाने में चाहे आप ने दनराशी के दौरा दिया हो चाहे बोज कि बागवानी मंत्री होने के नाते मैं आपसे बागवानी की बात करना चाहूँगा कुछ आती अभी यहां पर जो है दौईयां नहीं मिलने की बात कर रहे थे यह बात ठीक है कि बीच में कुछ कमी इसमें पड़ गई है परन्तु कोशिश करके जल से जल जितनी भी दौई है जो उतलब होनी चाहिए वो यहां उतलब किया जाएगा परन्तु एक बात आप से कहना चाहूँगा कि बागवानी ने हमाचल प्रदेश को आज आर्थिक रूप से बहुत मुझबूत किया पांच हजार क्रोड के करीब इसका जो है पुरा तर्न आउट है इसमें चाहे फसल को बेज कर है चाहे इसमें ट्रांस्पोर्टर्स है चाहे इसमें लेवर है सब मिलाकर पांच लार क्रोड से ज्यादा का कारोबार बागवानी के माद्यम से होता है परन्तु आज बागवानी के उपर जो आए एक किसम से बहुत जो है आने वाला समय जो है कोई बहुत क्योंकि बार के देशों से जो सेव आयात किया जा रहा है के अंदर की बाजपा की मोधी सरकार ने जो 75% जो टैक्स लगता था बार से सेव को आयात करने के लिए उसको कम करके 50% में कर दिया और पिछली मरतबा जब USA के प्रेजिडेंट आया थे उनको तो आशवासन दिया कि यह जो 15% है इसको 20% में कर देगी और आज पूरे USA से पूरे यूरप से यहां तक की इरान से यहां तक की आफगानिस्तान के रास्ते और यहां तक की चीन से अस्टेलिया से सेव जो है देश साइज में है और वो जो है हमारे लुए के अंदर बजार के अंदर भी भिख रहा हुए 300 रुपे किलो भिख रहा है वाशिंग्टन का सेव प्यों के बजार में भीख रहा है तो यह चिंता का दुश्य है इसलिए हमें बागवानी में गुल्वता लाने की ज़ूरत है जिस ऊपने वाले समय में सट्काइम के बं बंद होने वाले 800 सपूर इस वार बंद होने आगर यह रफ़तार रहा तो लगता हैOG आनेवhou समय में जायतर जो है private के तरब चल जाएंगे यहाल हमारे साइब का है तो लिए सेव जो है उत्तम क्वालिटी का हमें त्यार करना है अच्छे क्वालिटी के सेव का ही दाम आपको मिलने वाला है इसके लिए अभी हमाचल प्रदेश स्टेट कॉपरेटिव बैंक के तरफ से एक नई योजना शुरू की गई है आपको पचास लाग रुपे तक जो है हुआ इस भीटरिन की से का है इसलिए बैतरीन कॉलिटी का इलिए करना पडेगा अधाद मार्कट में आज जो है किसी भी पारटी को जो है एक मत नहीं दिया गया और इसी के कारण जो है आज हमारा लोगतंतर बचने वाला है अगर किसी एक पार्टी के पौवमंत मिलता तो दबारा यहां पर ताना शाही हावी होना था और हमारा लोगतंतर जिसके कारण आज हमें किसी भी धरन को अपनाने की आजादी है जिसके कानन आज हमें किसी भी किसिम के विवसाय को चुनने का अधिकार है और हमें जो है शिक्षा का अधिकार मिला है ये सारा का सारा जो है हमारे सनुदान से मिला है और हिमाचल प्रदेश में भी लंबे समय से कोशिश होती रही कि लोगतां तरीके से चुनिवी सरकार को किस तरह से गराय जाए दन बल के द्वारा ब्रस्टाचार के द्वारा दल बदल कर इसको गिराने की कोशिश हुई परंतु उस किसम की ताकते आज जो है फ्रेल हो गई है और हिमाचल के लोगों ने जो एक जन्मत कॉंगरेस के पूरे पांच साल हिमाचल में काम करेगी और हिमाचल को एक विक्षित राजे बनाने के लिए बरसल क्रास करेंगी मैं इनी शब्दों के साथ सभी बच्चों को जिन्होंने टीम इवेंट्स में पार्ट स्पेड़ किया उसमें जो है प्रतम स्थान जित्य स्थान और चित् से इस बार कुछ भी नहीं कर पाए वो अगले बार के लिए बैतर तरीके से और क्यानी करके आए और एक बात मैं यह बताना चाहता हूं कि हमने कुछ साल पहले स्कूलों में जो है एक गुन्वत्ता लाने के लिए जोहारला नहरूजी देश के प्रतन परदान मंत्री के ना उनको जो है मुल्यांकर करके जो एकडेमिक्स में स्पोर्ट्स में एक्स्रा कैलिक्रिक्रिय एक्टिविटीज में इन सब पेरामिटर्स में जो अबल आते थे उनको जोहार उतकिस विजाले से सम्मानित किया जाता था उनको एक ट्रॉफी और पचास जार रुपे दे जात जाता था कि sila secondary high school middle school और primary section तक इसको किया जाता था पर ने इस विजास्ता को बंद कर दिया हमने फैसला लिया है कि इस बाहर दवारा से जो जोहार उतकिस्ट विजायले का चैन है वो किया जाए जो बच्छूल लोगा उसको टौपी और जो है इनामात क्या चैश्च में ज जैसे हमारे गर 32 सीनर स्कूल हैं तो जो सबसे बेस्ट स्कूल है उसको सबसे निचले पाइदान में दिखाया था और जो इस पेरा मीटर में सबसे पीछे लगया उसको नमबर वन पे दिखाया गया था गुदर जैसे 32, 31, 30 ऐसे निचे गवाना था और इसी तरह से हाई स्कू पर हो रहा है यह काम भी इस बात से जो है शुरू किया जाएगा और उसके लिए कमेटी का घटन करके सभी स्कूलों का दोरा करके कमेटी इसका मुल्यांकन करके वर्ष के आखिर में या जो है नया जब शेशनिक जो आपका सेशन लगता है उस समय रेकंग प्यो इनको पुरुषकार जो है दिया जाएगा उसमें साथ में उन सभी जो खिलारी जो स्टेट के लिए चैनित होंगे स्टेट लेवल में या नैशनल लेवल पर जो अच्छे जो है अपना विजल दिखाएंगे उनको भी वहां पर सम्मालित किया जाएगा अभी यहां पर गॉर्मन्ट सीनर स्केंडी स्कूल कडगाओं में हमारे बहुत सारे साथियों ने जो है आज के इस आयोजन को जो है स्कूली कीड़ा संक को जो है एक स्योग राशी देने की जो यहां पर उनोंने फैदला किया है जिसमें रोबिन नेगी दोजार रुपे द सब्सक्राइब नेगी 5000 और हमारे यहां पर प्यारा प्यास देव दोजार और हमारे दंपत हमारे दोजार विनोद नेगी 5000 हिनमत सिंह नेगी कामरू 5000 को प्रेम प्रकाश रिपाव 5000 कुल 45,000 रुपे स्कूली कीड़ा संको बैतरीन तरिके से आगे है विजन के लिए भी यह लोग अपना देए तो मैं कि भी शब्दों के साथ उन्हें जो आए यह कहना चाहता हूं कि अब सरकार ने यह भी घासला किया है कि प्रैमरी से इंग्लिश मीडियम को आनिवारे बनाया गया है और सभी अजयापकों से मेरा निवर्दम रहेगा कि इंग्लिश मीडियम को ज लेब्स में कोई कमी नहीं है हमारे पास जो आई सिटी लेब है वो बैतरीन है दुसरे लेब्स हमारे पास बैतरीन है स्कूल में इंटरेक्टिब बोर्ड हमारे पास जो है लाकों रुपके हर स्कूल में पड़े हुए है मैं प्राइबेट स्कूलों में जाता हूं तो वहा क्वों फिलिए थुआ हैं इसकी हमें चिंटा करना था कि हमारे जो हमारे बच्चे इनको हम बैतरी नागर्न के इसका हूं कोई करना है जो अभाई शखल तरीके से आयोजन करने के लिए जो आयोजन समिति है और यहां के स्थानिय सभी हमारे मयलम मंदल न्यूद मंदल और हमारे पंचाति राज के सभी जो हमारे प्रतिनीधी ए विसमें सर्पिक से योग किया हुए उन सब का बहुत दैनाबात करता हूं जाय झाल झाल